अस्सलामुअलैकुम बच्चों, तो 7thclassmath की जो न्यू बुक है आज exercise 3.2 का मैं करवाऊंगी क्वेश्चन नंबर 3 और 4। तो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 की स्टेटमेंट को लिख लिया है, तो पहले मैं आपको समझाऊंगी इसकी स्टेटमेंट और फिर हम करेंगे इसका, अ, करवाऊंगी इसका सोल्यूशन। चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो क्वेश्चन में कहा गया है Ahmed works in a factory for 135 month. Ahmed एक फैक्ट्री में काम करता है 135 महीने। For how many years does he work in the factory, इसने कितने साल फैक्ट्री में काम किया ये हमने मालूम करना है। मतलब हमें महीने दिए गए हैं, 135 महीने काम किया, वो कितने साल बनते हैं ये हमने मालूम करने हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन में लिख लेंगे ड्यूरेशन ऑफ अहमद वर्क, मतलब उसने कितना वर्क किया, वो ड्यूरेशन कितना है। Ahmed work in months, month में दिया गया है, हमने ईयर्स में मालूम करना है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं अहमद वर्क्स इन मंथ, उसने कितने महीने काम किया ये क्वेश्चन में बताया गया है 135 मंथ्स। फिर क्वेश्चन में ये कहा गया है कि अहमद वर्क्स इन ईयर्स मालूम करें कि कितने साल काम किया, महीनों से हमने साल बनाने हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 में हम सीख चुके हैं, अगर मंथ दिए हों तो हम उनसे साल बना सकते हैं। तो हमने मालूम करना है Ahmed work in years, years में मालूम करना है, महीनों के अंदर दिया गया है। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क लिख लेंगे जो वैल्यू हमने मालूम करनी है। तो ये मालूम करने के लिए अहमद वर्क इन ईयर्स, तो हम 135 है, मंथ है, इनको एक साल के अंदर 12 महीने होते हैं, इस पे डिवाइड कर देंगे 135 को डिवाइ-, अ, 12 पे। अब आप ये डिवाइड कैलकुलेटर पे कर सकते हैं या तो हम इस तरह लिख के भी इसको डिवाइड कर लेते हैं। ऊपर वाली वैल्यू को अंदर रखते हैं, नीचे वाली वैल्यू को बाहर रखते हैं। तो सबसे पहले हम इस 13 को देखेंगे, इसको, और फिर बाद में दूसरी वैल्यू को। तो 13 है, 12 वन ज़ार 12 कर सकते हैं, इससे लेस है हम यहाँ पे लिख सकते हैं। 3 में से 2 गए 1 आ गया, अब ऊपर से 5 नीचे आ जाएगा। अब अगेन हम 12 को किस टेबल पे करें कि इससे लेस वैल्यू आए, तो 12 वन ज़ार 12 होगा और फिर 12 टू ज़ार करेंगे तो वो बढ़ जाएगा 24। तो हम इसको सॉरी 1 पे ही करेंगे, 12 वन ज़ार 12, माइनस करेंगे 5 में से 2 3, 1 माइनस 1 0, वो हम नहीं लिखते, तो ये वैल्यू आ गई। अब ये 1 है, ये भी 1 है। अब यहाँ से हमें पता चल गया कि कितने साल बनते हैं उसके। तो ये साल होते हैं, ये महीने होते हैं, ये जो डिवाइड करते हैं हम वो वैल्यू हम नहीं लेते। तो 11 साल 3 माह, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे 11 ईयर्स, यानी कि उसने कितने साल काम किया, 11 ईयर्स 3 मंथ। तो हमें ईयर्स के अंदर पता चल गया, मंथ में बताया गया था, हमने ईयर्स के अंदर मालूम कर लिया कि उसने कितने साल काम किया, 11 साल 3 माह काम किया एक फैक्ट्री के अंदर। तो यही इसका आंसर होगा। इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर 4।
तो बच्चों ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, क्वेश्चन नंबर 3। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। इसमें कहा गया है Zain spends 315 weeks 5 days in his grandmother house. Zain ने 315 हफ्ते 5 दिन अपनी दादी अम्मा के घर गुजारे। How many days does he spend in his ground, grandmother house. उसने अपनी ग्रैंड मदर के घर में कितने दिन गुजारे? तो ये वीक्स में दिए गए हैं, 315 वीक्स 5 दिन। तो हमने ये जो 315 वीक्स हैं इनको किस में मालूम करना है? डेज़ में। हाउ मैनी डेज़, तो हमने इसको कन्वर्ट करना है डेज़ में। यानी कि ये कहा गया है कि जैन ने अपनी दादी के घर 315 हफ्ते और 5 दिन गुजारे। How many days does he spend in his grandmother house, यानी कि उसने अपनी ग्रैंड मदर, उसके, उसने अपनी दादी माँ के घर कितने दिन गुजारे ये मालूम करें। तो वीक्स को हम कन्वर्ट कर लेंगे डेज़ में तो वो निकल आएंगे दिन। तो यहाँ से हमें दिन पता चल सकते हैं। तो हम पहले लिख लेते हैं कि कितना, अ, कि गिवन क्या है कि Zain spends times in grandmother house is equal to, तो मैं यहाँ जगह कम है इस वजह से यहाँ पे लिख रही हूँ 315 वीक्स 5 डेज़। तो जैन ने स्पेंड किया अपनी दादी माँ के हाउस में ये 315 हफ्ते 5 दिन। तो मालूम हमने क्या करना है, ड्यूरेशन इन डेज़, यानी कि हमने मालूम करना है डेज़ के अंदर। तो यहाँ पे स्मॉल थोड़ा शॉर्ट फॉर्म इसकी बन जाए तो यहाँ पे आप ऊपर भी लिख सकते हैं duration of grandmother house in days, sorry in weeks था, ये हमने ड्यूरेशन निकालना है डेज़ में, ड्यूरेशन ऑफ जैन स्टे, तो in days, days duration of days लिख लेते हैं ताकि शॉर्ट फॉर्म इतनी लेंथी ना हो। ये हमने मालूम करना है। अब उसके लिए हमने इस वैल्यू को कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे मैं पहले इसको लिख लेती हूँ, 315 वीक्स हैं और 5 डेज़ हैं। तो कन्वर्ट किस तरह करना है, ये तो पहले ही डेज़ हैं, इनको बनाना है डेज़ में। 315 जो वीक्स हैं ना इनको हमने बनाना है डेज़ में, ये तो पहले ही डेज़ में था। अब आपको पता है एक वीक में कितने दिन होते हैं, एक हफ्ते में 7 दिन होते हैं। तो हम इस वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई कर दें ताकि ये डेज़ में कन्वर्ट हो जाए, 7 से। एक हफ्ते में 7 दिन, 1 वीक में 7 डेज़। तो 315 वीक्स में डेज़ निकालने के लिए 315 को 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे और ये 7 जो डेज़ हैं ये उसमें जमा कर देंगे तो हमें वो टोटल डेज़ मिल जाएंगे। अब आप 315 को जब 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास आंसर आएगा 2205, यानी कि 2205। इसके अंदर हम 5 जमा कर देंगे तो ये आ जाएगा 2210 डेज़, यानी कि ये जो वैल्यू थी 315 हफ्ते 5 दिन, इसमें कितने दिन बनते हैं, 2210 दिन बनते हैं। होप सो आपको समझ आ गई होगी दोनों क्वेश्चंस की। फिर भी इससे रिलेटेड किसी का कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।